स्टूडेंट्स, आज आप पढ़ेंगे क्लास एट्थ की हिंदी, जिसका सेकेंड पार्ट है नेकी का फल। इस पार्ट में कारवास्की नाम के एक अपाहिज व्यक्ति और लिल मिलर की कहानी दी गई है। इसके माध्यम से बताया गया है कि अच्छे कारणों का परिणाम हमेशा अच्छा ही होता है। तो चलिए पूरी बात जानने के लिए कहानी को पढ़ते हैं, आप लोग ध्यानपूर्वक सुने। टन टन टन, फ़ोन की घंटी बजी। कारवास्की ने रिसीवर उठाया तो किसी ने पूछा, मिस्टर कारवास्की हैं? जी, मैं बोल रहा हूँ, आप कौन? कारवास्की ने आश्चर्य से परिप्रश्न किया। परिप्रश्न मीन्स होता है प्रश्न के उत्तर में प्रश्न करना। जैसे जब उधर से फ़ोन आया तो उसने पूछा, कारवास्की हैं? तो उसका उत्तर देते हुए कारवास्की ने कहा, जी मैं बोल रहा हूँ। और फिर से प्रश्न किया, आप कौन? फ़ोन करने वाले की आवाज़ उसके लिए एकदम अजनबी थी। अजनबी मीन्स होता है अपरिचित। तो जिस व्यक्ति ने फ़ोन किया था कारवास के लिए, कारवास्की के लिए वह आवाज़ अपरिचित थी। मैं मैं मिसेस क्लास हूँ। देखिए, मैं आपके लिए कुछ तोहफा भेज रही हूँ। तोहफा मीन्स होता है उपहार। अस्वीकार न कीजिएगा, किसी ने अनुरोध पूर्वक कहा। अनुरोध पूर्वक मीन्स होता है विनय के साथ, अस्वीकार मीन्स होता है इनकार करना या मना करना। जो मिसेस क्लास थी उन्होंने कारवास्की से कहा, मैं आपके लिए तोहफा भेज रही हूँ, आप इसके लिए इनकार न कीजिएगा। मिसेस क्लास ने अनुरोध पूर्वक कहा। कारवास्की आगे कुछ पूछताछ करता कि फोन बंद हो गया। रिसीवर रखकर उसने आवाज को पहचानने की कोशिश की, बार बार खुजाया, सोचा, पर कुछ समझ में नहीं आया। वह बुदबुदाया, जरूर किसी ने उसके साथ बड़े दिन के अवसर पर मजाक किया है। वह कुछ देर इसी बारे में सोचता रहा, फिर काम में लग गया। बात उसके मन से उतर गई। कुछ देर वह इस बारे में सोचता रहा, फिर अपने काम में लग गया तो ये बात उसके दिमाग से निकल गई। कुछ देर बाद वह देखता क्या है कि एक बड़ा सा सुंदर व हरा भरा क्रिसमस ट्री और 300 डॉलर लेकर एक महिला आई। हंसकर बोली, मेरा नाम लिल मिलर है, आप बुरा ना माने, मिसेस क्लास के नाम से मैंने ही आपको फ़ोन किया था।
मैं स्कारबरो में रहती हूँ। तो जो औरत आई थी, उसका नाम क्या था? लिल मिलर। उसी ने मिसेस क्लास के नाम से कारवास्की को फ़ोन किया था और वह कहाँ की रहने वाली थी? स्कारबरो की। कारवास्की ने आगंतुका की ओर देखा। आगंतुका यानी कि आने वाली स्त्री। ये किसके लिए यूज़ किया गया है? लिल मिलर के लिए। वह उससे पहले कभी नहीं मिला था। मिलने का सवाल ही नहीं था। वह टोरंटो में रहता था और लिल मिलर स्कारबरो में। कारवास्की कहाँ रहता था? टोरंटो में और लिल मिलर स्कारबरो में। वह उनतालीस वर्ष का युवा था और लिल मिलर सत्तर के ऊपर दिखती थी। सत्तर के ऊपर दिखती थी मतलब जो लिल मिलर थी वो सत्तर से भी ज़्यादा उम्र की थी। बातचीत से पता चला कि मिलर बड़े दिन के अवसर पर प्रतिवर्ष एक ईमानदार, त्यागी तथा सेवाभावी व्यक्ति को चुनकर तोहफे दिया करती हैं। जो लिल मिलर हैं, वह बड़े दिन के अवसर पर प्रत्येक वर्ष यानी कि हर साल एक ईमानदार, त्यागी तथा सेवाभावी व्यक्ति को तोहफे दिया करती हैं। आगंतुका के चेहरे पर बड़ी शालीनता थी। आँखों में भोलापन था और आवाज़ में माधुर्य। माधुर्य मीन्स होता है मधुरता। तो जो लिल मिलर थी, उनकी आँखों में भोलापन था और आवाज़ बहुत ही मधुर थी। कुछ क्षण दोनों में से कोई नहीं बोला, बस जब तब एक दूसरे की ओर नज़र उठाते और तुरंत नीची कर लेते। आखिर मिलर ने मुँह खोला, भैया कारवास्की, मेरे माता पिता पैसे वाले नहीं थे, लेकिन तुम्हें क्या बताऊँ, उनका दिल बहुत बड़ा था, बहुत ही बड़ा। वे कहते थे, जो अच्छे और सच्चे लोगों को देता है वह अपने जीवन में बहुत पाता है। पिता जब तक जीवित रहे बराबर देते रहे। यही संस्कार मैंने बचपन से ही उनसे ग्रहण किया है। ग्रहण करना मीन्स होता है किसी भी चीज़ को लेना, यानी कि कोई अच्छाई को। जो मिलर के जो माता पिता थे, यानी कि जो उनके पिता थे, उन माता पिता जो थे वो बताते हैं कि उनका मन बहुत बड़ा था। वो अधिक पैसे वाले तो नहीं थे, लेकिन जो उनका दिल था वह बहुत बड़ा था। और बड़े दिन के अवसर पर प्रत्येक वर्ष उनके पिताजी अच्छे और सेवाभावी व्यक्ति को चुनकर उन्हें तोहफे दिया करते थे। तो जो लिल मिलर है वह कहती है, यही संस्कार मैंने अपने पिताजी से ग्रहण किया, जो उनके अच्छे गुण थे उन्हें मैंने भी अपने अंदर ग्रहण किया। मैं बड़े दिन के अवसर पर एक तोहफा और कुछ राशि, राशि मीन्स होता है धन, यह सोचकर भेजती हूँ कि जिस भले आदमी को मिलेगा, उसका बड़ा दिन कुछ आनंद से बीतेगा। मिलर की बात सुनकर कारवास्की की आँखें डबडबा आई। डबडबा आई मतलब आँखों में आँसू भर आए। उसने मन ही मन सोचा कि आज के ज़माने में भी ऐसे फरिश्ते इस दुनिया में हैं। विहल होकर बोला, विहल मीन्स होता है भावुक। भावुक होकर बोला, बहन, आप मुझे कैसे जानती हैं? मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया। सच मानिए, कुछ भी तो नहीं किया। मैं तो आगे कुछ बोलते इतने में। कारवास्की को बीच में ही रोककर मिलर ने कहा, नहीं नहीं, मैं सारी बात अखबार से जान चुकी हूँ। आपको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। निमिष भर में कारवास्की की आँखों के सामने एक दृश्य घूम गया। आठ वर्ष पहले मधुमेह रोग के कारण उसकी एक टांग कट गई थी। एक दिन वह अपनी अपाहिज गाड़ी में बैठकर किसी बैंक की मशीन के पास गया था। वहाँ उसने एक लिफाफा रखा देखा। कौतूहलवश उसने लिफाफा उठा लिया। कौतूहल मीन्स होता उत्सुकता। खोला तो पाया कि उसमें 300 डॉलर के नोट थे। नोटों को चुपचाप लिफाफे में रखते हुए उसने मन ही मन कहा, उफ, जिसकी इतनी बड़ी रकम खोई हो, वह बेचारा कितनी परेशानी में पड़ा होगा। शायद सोचता होगा कि लिफाफा जेब से कहीं गिर गया, जाने कहाँ कहाँ भटक रहा होगा। हो सकता है निराश होकर मन महसूस कर रह गया हो। लिफाफे पर किसी का नाम पता नहीं था। बड़ी रकम हाथ में थी और कोई वहाँ नहीं था। उस समय कारवास्की को रुपयों की सख्त ज़रूरत भी थी। मन में कुछ ऐसा वैसा ख्याल आते ही उसने सिर झटका। उसके भीतर जैसे ही कोई बोल उठा, अरे कारवास्की, पहले ही पता नहीं कि किन कुकर्मों की सजा पा रहा है। कुकर्मी होता है बुरे कम, कर्म। यानी कि जब उसके हाथ में 300 डॉलर के नोटों से भरा हुआ लिफाफा आया तो वह कुछ गलत सोचता। उससे पहले ही उसके मन में ख्याल आया और उसके अंतर्मन से आवाज़ उठी कि तू पहले से ही पता नहीं किन कर्मों की सजा पा रहा है और एक कुकर्म फिर से करने जा रहा है। देखो आगे, एक और कुकर्म करके क्यों पाप का भागी बनता है? क्योंकि जो कारवास्की था, उसका एक पैर मधुमेह के कारण, मधुमेह रोग के कारण कट चुका था। तो वह अपने गलत कर्मों की सजा उसको बोल रहा था। वह कहता है, एक और गलती कर कर तू फिर से पाप का भागी बनता है। तू इंसान है और इस नाते तेरा कुछ फ़र्ज़ भी है। उसने अपने मनी मन सोचा। उसने तत्काल अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाया और बैंक के अधिकारी को वह लिफाफा सौंप दिया और कहा कि कृपया पता करके इस, इसे इसके मालिक को भेज दीजिए। फिर वह अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाते हुए बैंक अधिकारी के पास गया और उसे वह लिफाफा सौंपते हुए कहा कि कृपया करके आप इसके मालिक का पता करके इस लिफाफे को उसको सौंप दें। आगे पढ़ते हैं। घर लौटते हुए उसका मन बड़ा आनंदित हो रहा था। उसने सोचा, यदि मैंने लिफाफा रख लिया होता तो मेरी आत्मा मुझे धिक्कारती। शायद भगवान ने मेरी परीक्षा ली थी। किसने सोचा? कारवास्की ने। कारवास्की वह लिफाफा देखकर अपने अंदर ही अंदर बहुत खुश हो रहा था और कह रहा था कि अगर मैं उस लिफाफे को रख लेता तो मेरी आत्मा मुझे धिक्कारती। शायद भगवान ने मेरी परीक्षा ली थी। वह मन में सोच रहा है कि भगवान ने शायद मेरी परीक्षा ली थी कि मैं इस लिफाफे को रखूँगा या उसे सौंप दूँगा। यानी कि वह ये कहता है कि मैंने उस लिफाफे को सौंप कर एक अच्छा काम किया है। वह अपने अंदर ही अंदर बहुत प्रसन्न हो रहा था। वह साल कारवास्की के लिए बड़े कसाले का था। उसके पिता चल बसे थे, यानी कि उसके पिता का देहांत हो चुका था। उसकी पत्नी भी उसे छोड़कर चली गई थी। उसका बायां पैर तो पहले ही कट गया था और बढ़ते हुए मधुमेह के कारण दाहिने पैर के कटने की भी नौबत आ गई थी। कहावत है कि मुसीबत कभी अकेले नहीं आती। उसका बटुआ कहीं गिर गया। उसमें रखी और सब चीज़ें सुरक्षित थी, पर डेढ़ सौ डॉलर किसी ने उड़ा लिए थे। उड़ा लिए थे मतलब चुरा लिए थे। उस समय उसे जो निराशा हुई थी, उसे याद करके वह आज भी सिहर उठा था।
यहाँ पर देखिए, कशाले मीन्स होता है कष्ट कर। यह जो साल थी, इस साल उसे बहुत ही कष्ट था, यानी कि बहुत ही दुख के साथ यह समय उसका बीत रहा था, क्योंकि उसके पिता का देहांत हुआ था, फिर उसकी पत्नी उसे छोड़कर चली गई और उसका बायां पैर कट चुका था और जो उसका दाहिना पैर था वह भी मधुमेह रोग के कारण कटने ही वाला था, यानी कि कटने की ही नौबत आ गई थी। और उसका बटुआ जो था, यानी कि जो उसका पर्स था, बाकी जो उसमें सामान रखा हुआ तो वह तो सारी चीज़ें रखी हुई थी, लेकिन डेढ़ सौ डॉलर किसी ने चुरा लिए थे। तो वह उस समय को याद करता है तो बहुत ही उदास हो जाता है। पर संयोग देखिए, तभी अनायास उसे 80 डॉलर मिल गए। अनायास मीन्स होता है अचानक। यह रकम उस व्यक्ति ने भेजी थी जिसका 300 डॉलर का लिफाफा उसने बैंक के अधिकारी को सौंप दिया था। जो बैंक में उसे लिफाफा मिला था, जो वो बैंक के अधिकारी को सौंप कर आया था, तो उस अधिकारी ने पता करके वह लिफाफा उस तक पहुंचा दिया था। तो उस व्यक्ति ने कारवास्की के लिए 80 डॉलर पुरस्कार स्वरूप दिए थे। निराश होकर जब वह व्यक्ति बैंक के अधिकारी से मिला तो उसका खोया हुआ लिफाफा उसे सुरक्षित मिल गया। उसी ने अपनी कृतज्ञता जताते हुए 80 डॉलर पुरस्कार स्वरूप भेजे थे और स्थानीय समाचार पत्र में उस घटना का विस्तृत विवरण दे दिया था। यानी कि 80 डॉलर उसे पुरस्कार स्वरूप दिए थे और एक समाचार पत्र में इस घटना, यानी कि जो ये घटना घटी थी, उसका विस्तृत विवरण यानी कि डिटेल में लिखा हुआ था। शायद उसे पढ़कर ही लिल मिलर ने उसका चुनाव किया था। संसार में भले आदमियों की कमी नहीं है, उसने सोचा। किसने सोचा? लिल मिलर ने। लिल मिलर को यह बात, जो रुपए जिसके थे 300 डॉलर, उसने यह पूरी घटना एक समाचार पत्र में लिखी थी। वह पढ़कर लिल मिलर को कारवास्की के बारे में पता चला था और इसी बात को पढ़कर उसने कारवास्की को तो उपहार देने के लिए चुना था। वह सोचती है संसार में भले आदमियों की कमी नहीं है। चलचित्र की भांति सब कुछ कारवास्की की आंखों के आगे घूम गया, यानी कि कारवास्की को वह बात याद आ गई। वह खोया खोया सा बैठा रहा, फिर आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे और रह रहकर बदन कांपने लगा। लिल मिलर उसकी यह अवस्था देखकर द्रवित हो उठी।
वह कारवास्की के चेहरे पर निगाहें गड़ाए रहीं। कारवास्की के चेहरे पर निराली मासूमियत थी और आँखों में अद्भुत प्रेम झलक रहा था। कुछ देर और रुककर और उसे धन्यवाद देकर लिल मिलर चली गई। मानो अभी उसका मन नहीं भरा हो, वह दोबारा कारवास्की के पास पहुँची। इस बार उसके लिए एक स्वेटर, एक कमीज, लॉटरी की कुछ टिकटें और 500 डॉलर लेकर आई थी। भावना से अभिभूत होकर बोली, मेरे प्यारे भाई, यह छोटी सी भेंट है, भगवान तुम्हें बहुत कुछ देंगे। कारवास्की के आश्चर्य का ठिकाना न रहा। वह सोच भी नहीं सकता था कि इंसान होने के नाते उसने जो कुछ किया था उसका उसे इतना बड़ा पुरस्कार मिलेगा। अपने अंतर के ज्वार को जैसे तैसे रोकते हुए बोला, बहन, जब तक इस धरती पर आप जैसी देवियाँ मौजूद हैं, इसकी धुरी टूट नहीं सकती। नहीं मेरे भाई, लिल मिलर ने रुमाल से अपने आँसू पोंछते हुए कहा, धन्य है वे जो स्वार्थ में अंधे नहीं होते और प्रलोभनों के आगे नहीं झुकते। प्रलोभन मीन्स होता है लालच। वह किसके लिए कह रही है लिल मिलर? कारवास्की के लिए। ये कहती है कि वह लोग धन्य हैं जो लोभ नहीं करते, यानी कि अपने स्वार्थ में अंधे नहीं होते। प्रभु सदा उनका साथ देते हैं। तो बच्चों, इस पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि ईमानदारी हमें आंतरिक प्रसन्नता के साथ साथ यश और पुरस्कार भी देती है। यश मीन्स होता है कीर्ति, यानी कि हमारे अंदर जो ईमानदारी है उससे हमारा हृदय बहुत ही प्रसन्न रहता है और उससे हमारा यश फैलता है और हमें पुरस्कार भी मिलता है। तो हमेशा कठिन से कठिन परिस्थिति में भी हमें अपनी ईमानदारी और अच्छाई को नहीं छोड़ना चाहिए। जो आपको पढ़ाया गया है आप इसका अध्ययन करें और आपको इस पाठ में कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।